नमस्कार बच्चों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा चार विषय अंग्रेजी के Lesson-3 Appu and anu के क्वेश्चन आंसर हल करेंगे। तो इसमें आगे देखते हैं बच्चों, very short answer, answer in one word, एक शब्द में उत्तर दें। आइए बच्चों इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं। Whom did the elephant meet? तो बच्चों इसका आंसर हम लिखेंगे the elephant meet an ant, elephant हाथी से मिला। क्वेश्चन टू है हमारा, write the opposite of happy. तो यहाँ बच्चों हमको हैप्पी का अपोजिट वर्ड लिखना है। तो बच्चों हैप्पी का अपोजिट वर्ड होगा सैड। आइए बच्चों क्वेश्चन थ्री देखते हैं। Rearrange the letter to from the new word. तो बच्चों इन लेटर्स से हमें एक नया वर्ड बनाना है, तो इसका नया वर्ड बन जाएगा बच्चों पी ई एन पेन। आगे बढ़ते हैं, short answer, answer in one sentence, एक वाक्य में उत्तर दें। क्वेश्चन फोर है, what is the name of the ant. तो इसका आंसर लिखेंगे हम anu is the name of the ant. आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं। Question five, where was the elephant going. हाथी कहाँ जा रहा था? तो बच्चों हम इसका आंसर लिखेंगे the elephant going to market, हाथी बाजार जा रहा था। आगे देखते हैं बच्चों क्वेश्चन सिक्स है हमारा, when do we use an umbrella. तो बच्चों हम अम्ब्रेला कब यूज करते हैं? तो इसका आंसर हम लिखेंगे rainy season in we are use in umbrella, हम बरसात के मौसम में अम्ब्रेला का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, long answer, answer in two और थ्री सेंटेंस, दो या तीन वाक्यों में उत्तर दें। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Write four line in on elephant using the word from the box, trunk, teeth, ear, legs. दिए गए शब्दों से हाथी पर चार लाइन लिखें। तो आइए बच्चों चार सेंटेंस बनाते हैं। एलिफेंट हैव लार्ज ट्रंक, दूसरा सेंटेंस हो जाएगा एलिफेंट हैव बिग ईयर्स, तीसरा सेंटेंस हो जाएगा elephant have two long teeth, और हमारा चौथा सेंटेंस हो जाएगा एलिफेंट हैव फोर लेग्स। आगे बढ़ते हैं। Assessment two, write in one word, एक शब्द में उत्तर दें। इसका पहला क्वेश्चन है what is the name of the elephant, हाथी का क्या नाम था? तो इसका आंसर होगा Appu the name of the elephant, Appu इस पार्ट में हाथी का नाम अप्पू था। आगे बढ़ते हैं। Short answer, answer in one sentence, एक वाक्य में उत्तर दें। इसका क्वेश्चन टू है, where does an aeroplane fly? हवाई जहाज कहाँ उड़ता है? तो इसका आंसर लिखेंगे हम, an aeroplane fly in the sky, हवाई जहाज आसमान में उड़ता है। आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं। Long answer, write in two or three sentence, दो या तीन वाक्यों में उत्तर दें। इसका क्वेश्चन थ्री है, write three sentence from the given table. जो बच्चों जो टेबल दिखाई दे रही है इसमें से हमको दो या तीन वाक्य बनाना है। आइए बच्चों हमारा पहला सेंटेंस बन जाएगा Appu was going to market. हमारा दूसरा सेंटेंस होगा Appu took out his umbrella. और हमारा आइए बच्चों हमारा तीसरा सेंटेंस देखते हैं, अप्पू वाज एन एलिफेंट। इस प्रकार हमने Lesson3
Appu and anu के सभी क्वेश्चन हल कर लिए हैं।
हमारे चैनल पर और भी विषयों के प्रश्नों के हल दिए गए हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर अवश्य करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले वीडियो आपको मिल सकें। धन्यवाद।